Free video editing course CapCut. CapCut application में वीडियोज कैसे ऐड करें, वीडियोज में कट्स कैसे लगाएं, ट्रांजिशन कैसे लगाएं, म्यूजिक कैसे ऐड करें, ट्रेंडिंग इफेक्ट्स को अपनी वीडियो के ऊपर कैसे अप्लाई करें, colour grading, slow motion, auto velocity, background remove, हर एक टाइप का एडिटिंग आज की इस वीडियो पर आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि ये जो आप वीडियो देख रहे हो ये बिल्कुल फ्री कोर्स है वीडियो एडिटिंग का capcut एप्लीकेशन में। मीन्स अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देख ले तो देन आपको एडिटिंग सीखने के लिए और कोई वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं होगी, क्योंकि इस वीडियो में आपको हर एक एडिटिंग्स को मैंने दिखा है, बेसिक से लेके एडवांस तक का हर एक एडिटिंग इस वीडियो में मैंने दिखा है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आ जाए तो आप लाइक कर सकते हो, कुछ अच्छा सा कमेंट कर देना एंड एटलीस्ट एक फ्रेंड के साथ इसे जरूर से शेयर करना। ओके, अब अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नाउ हम बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि वीडियोस को हम कैसे ऐड कर सकते हैं capcut एप्लीकेशन में। तो न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर आपको सिंपली से क्लिक कर देना होगा। देन उसके बाद जो वीडियोस को आप एडिट करना चाहोगे उस वीडियो को सेलेक्ट करना एंड उसके बाद मैं दो वीडियो सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। एंड उसके बाद आप यहाँ पे ऐड के ऊपर क्लिक कर देना, बट इससे पहले ना आप यहाँ पे एचडी को जरूर से सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। एचडी को सेलेक्ट करोगे तो आपकी जो वीडियो होगी वो हाई क्वालिटी में यहाँ पे इंपोर्ट होगी, ठीक है। तो इसे सेलेक्ट करके ऐड के ऊपर क्लिक कर देना, आपकी वीडियो यहाँ पे ऐड हो जाएगी। ओके, और ये कुछ खुद से भी दिखाता है कि देखो मेरे एप्लीकेशन में ये टूल्स है, ये टूल्स है। ओके, तो वीडियो ऐड हो चुकी। Now videos में अगर आपका कुछ यूजलेस पार्ट है या फिर आप चाहते हो कि ये वाला सीन मुझे नहीं चाहिए तो आप उसे रिमूव भी कर सकते हो, मतलब कि हटा सकते हो। फॉर एग्जांपल इस वाले वीडियो में मुझे स्टार्टिंग वाला पार्ट, ये जो हैंड के साथ चल रहा है वो वाला पार्ट मुझे नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ ये वॉकिंग वाला पार्ट चाहिए, तो हम उसे कैसे रिमूव करें। ओके, होता है ना यार कि मतलब कैमरा को हम सबसे पहले ऑन करते हैं, ऑन करके जाते हैं, देन अपना जो भी लोकेशन होता है, सेटअप होता है, वहाँ पे कुछ भी मिनट्स हम रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है। तो जो स्टार्टिंग से जाने वाला सीन है उसे हमें हटाना पड़ता है ना, तो वही हम यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है। तो उसे हटाने के लिए आप क्या करना, वीडियो को प्ले करना, ठीक है। वीडियो को प्ले करो एंड देखो कि कहाँ पे आपको हटाना है, ठीक है। इतना दूर तक हमें हटाना है ना, तो इतना दूर तक आके अपनी वीडियो के ऊपर क्लिक कर देंगे, ठीक है। एंड उसके बाद एक स्प्लिट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर देना तो वीडियो यहाँ पे स्प्लिट हो जाएगी। देख सकते हो ये जो आपका नहीं चाहिए था वो वाला एक साइड हो गया और जो आपको चाहिए था वो वाला एक साइड हो गया। अब इसे हम यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, तो सिंपली सा इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड डिलीट के ऊपर क्लिक कर देंगे और हमारा जो वेस्ट पार्ट था या फिर जो हमें नहीं चाहिए था वो हट चुका और ये वॉकिंग वाला सिर्फ है, ठीक है। तो इस तरीके से किया जा सकता है। तो बात हो गई कि स्टार्टिंग में, अगर स्टार्टिंग में है तो हम यहाँ से इस तरीके से रिमूव कर सकते हैं, बट अगर कहीं पे मिडिल में कुछ एरर आ जाए या फिर मिडिल में कुछ ऐसा पार्ट रिकॉर्ड हो जाए जो कि हमें नहीं चाहिए वीडियो में, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो इसमें एक टेम्पो आ जा रहा है वीडियो में जो कि थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है। ओके, तो अब ये टेम्पो वाला पार्ट को हम कैसे हटा सकते हैं, तो उसे हटाने के लिए ना आप सबसे पहले तो वीडियो को प्ले करो एंड देखो कि कहाँ से टेम्पो आ रहा है या फिर कहाँ से आपकी वीडियो में थोड़े बहुत मिस्टेक्स हो रही हैं। तो वहाँ पे आपको जाना, जैसे कि हमारा जो टेम्पो है वो यहाँ से आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ आ जाएंगे, अपनी वीडियो के ऊपर क्लिक करेंगे, स्प्लिट के ऊपर क्लिक करेंगे एंड इसे फिर से प्ले करेंगे और जितना दूर तक आपको ये टेम्पो होगा या फिर जितना दूर तक आपका वीडियो में थोड़ा बहुत गड़बड़ियाँ हुई होंगी वहाँ तक रहना एंड स्प्लिट के ऊपर क्लिक कर देना। और आपको फिर से ये जो वेस्ट वाला पार्ट है वो हमें मिल गया एक छोटा सा क्लिप में। अब इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ से इसे फिर से डिलीट कर देंगे। तो इस तरीके से अनवांटेड पार्ट या फिर जो आपको नहीं चाहिए वीडियोज में वो वाला पार्ट को आप रिमूव कर सकते हो। ट्रांजिशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है वीडियोज़ में, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो हमने क्या किया कि यहाँ पे जो हमारा वेस्ट पार्ट था उसे हमने रिमूव किया था और उसके बाद यहाँ हो रहा है कि ये जो बंदा है वो सीधा चल रहा, उसके बाद गर्दन नीचे कर दिया, बट ये देखने में अच्छा नहीं लग रहा ना, मतलब कि डायरेक्ट आप एक सीधा चल रहे हो देन उसके बाद डायरेक्ट गर्दन नीचे हो जा रही, ये उतना अच्छा नहीं लग रहा है देखने में, उतना प्रोफेशनल नहीं लग रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसमें ट्रांजिशन ऐड कर देंगे, ठीक है। वीडियो में ट्रांजिशन ऐड कर देने से होता यह है कि एक सीन से दूसरा सीन में स्विच होने समय एक इफेक्ट आ जाता है और वो इफेक्ट देखने में कमाल की लगती है। तो ट्रांजिशन ऐड करने के लिए प्लस वाले बटन के ऊपर टैप करेंगे एंड उसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ट्रांजिशन मिल जाएंगे, ठीक है, कमाल कमाल के बहुत सारे। बेसिकली यार यहाँ पे ना इतने सारे इफेक्ट्स हैं कि मैं अगर इन्हें एक एक करके दिखाने बैठ जाऊं तो यार काफ़ी टाइम लग जाएगा, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको एक दो इफेक्ट्स को दिखा देता हूं एंड उसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे मिल जाएंगे, यूज़ कर करके आप देख लेना, ठीक है। मैं यहाँ पे कुछ इफेक्ट्स आपको दिखाता हूँ, जैसे कि ये रेट्रो वाला आप देख सकते हो काफ़ी कमाल का है, ठीक है। उसी तरीके से ग्लिच इफेक्ट भी हमें बहुत सारे मिल जाते हैं, डिस्टॉर्शन मिल जाता है, सोशल मीडिया का भी मिल जाता है हमें, एंगर हैप्पी, इसे मैं यूज़ करके दिखाना चाहूँगा, काफ़ी कमाल का है। एमजी में अगर आप आओगे तो यहाँ पे आपको इंक वाला टाइप का मिलता है और इस टाइप का कुछ देख सकते हो, ये वाला कितना कमाल का है ये, ठीक है। स्नो वाला फिर आएगा यहाँ पे, ओके। तो ट्रांजिशन ओवरऑल यहाँ पे हमें बहुत सारे एंड बहुत बढ़िया वाले मिल जाते हैं। तो मैं एक अच्छा वाला इसमें यूज़ करके आपको दिखाता हूँ। तो ये बबल ब्लर वाला मुझे सही लग रहा है, तो इसके ऊपर मैंने सेलेक्ट किया एंड उसके बाद डन करते हैं, देन इसे मैं प्ले करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का बबल से जैसा बन के हमारा इफेक्ट ऐड हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से ट्रांजिशन ऐड किया जा सकता है।
अपनी वीडियोज़ में हमें म्यूजिक कैसे ऐड कर सकते हैं? म्यूजिक ऐड करना बहुत ही सिंपल है, ठीक है, बट उससे पहले आपकी वीडियो में जो नॉइज़ या फिर जो इधर उधर का हवा ये सब का आवाज़ आए है उसे आपको ऑफ करना होगा ना। तो उसे करने के लिए मैं आपको बिल्कुल शॉर्टकट तरीका बताता हूँ, ठीक है। आप म्यूट क्लिप ऑडियो के ऊपर क्लिक कर देना, सारा ऑफ हो जाएगा, ठीक है, आपका जो रिकॉर्डेड ऑडियो होगा। अब उसके बाद आप यहाँ पे अपना म्यूजिक ऐड कर सकते हो, तो ऑडियो के ऊपर क्लिक करना, साउंड के ऊपर क्लिक करना, देन उसके बाद यहाँ पे आपको टैप करोगे, ठीक है, ये फाइल वाले के ऊपर, देन फ्रॉम डिवाइस के ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपके डिवाइस में जितना भी म्यूजिक होगा वो सारे के सारे म्यूजिक यहाँ पे दिखा दिए जाएंगे। आपको जो यूज़ करना होगा उसे सिंपली सा सेलेक्ट कर लेना। जैसे कि ये वाला मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड यहाँ पे हमारी म्यूजिक ऐड हो गई, आप देख सकते हो। और इसके म्यूजिक का अगर लेंथ आपको ज़्यादा लगता है, जैसे कि ये और, आ, वीडियो हमारी इतना ही दूर तक है बट म्यूजिक ज़्यादा दूर तक है, तो वो जो हमने यूजलेस पार्ट को हटाने वाला जो तरीका सीखा है वही तरीका हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। अपनी म्यूजिक के ऊपर क्लिक करेंगे एंड स्प्लिट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब ये वाला पार्ट हमें नहीं चाहिए ना, तो इसे सिंपली से यहाँ से डिलीट कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप वो म्यूजिक ऐड कर सकते हो, बहुत ही सिंपल है। वीडियो को स्लो मोशन हमें कैसे कर सकते हैं, जैसे कि आप ये वाली वीडियो देखो तो काफ़ी स्लो मोशन इसमें की गई है, जिसके कारण वीडियो देखने में बढ़िया लग रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम स्लो मोशन कैसे कर सकते हैं, तो सबसे पहले तो मैं एक ऐसा वीडियो ऐड कर लूँ जिसमें कि स्लो मोशन नहीं किया गया। तो वीडियो ऐड करने के लिए आप प्लस वाले बटन के ऊपर टैप करके यहाँ से भी आप वीडियोस को ऐड कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं इसे यूज़ करने वाला हूँ, तो इसे सेलेक्ट करते हैं एंड एच डी को फिर से सेलेक्ट कर लेंगे ताकि क्वालिटी सही रहे एंड ऐड के ऊपर क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो ये देख सकते हो एक वीडियो हमारी ऐड होगी जिसमें कि बिल्कुल नॉर्मल ये चल रही है, ठीक है। अब इसे हम करेंगे स्लो। तो स्लो करना बहुत ही सिंपल होगा, आपको अपनी वीडियो के ऊपर क्लिक करना है एंड उसके बाद काफ़ी सारे आपको टूल्स मिल जाएंगे। तो आपको सिंपली सा स्पीड के ऊपर क्लिक करना एंड यहाँ पे आपको दो टूल मिलेगा, आप नॉर्मल के ऊपर क्लिक करोगे देन आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो ना, इसे सिंपली सा बैक कर देना, देन आप देखोगे कि आपकी जो वीडियो है वो स्लो हो रही है, ठीक है। स्लो हुई ना, अब इसे हम और पीछे करेंगे तो और स्लो हो जाएगी, आप देख सकते हो, ठीक है। अगर इसे हम और पीछे करेंगे तो ये और भी स्लो हो जाएगी, बट ये कुछ ज़्यादा ही स्लो हो गया है तो इसे थोड़ा हम इतना में फिक्स कर देते हैं, अब सही लग रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ से इसे स्लो कर सकते हो, बट इसमें दिक्कत क्या होती है ना कि ये पूरा वीडियो स्लो हो जाता है। जैसे स्टार्टिंग वाला पार्ट भी स्लो हो गया, देख सकते हो। अब ये पूरा वीडियो ही स्लो हो जाएगा, जो कि उतना प्रोफेशनल नहीं लगता, उतना मज़ा नहीं आता है, ठीक है। तो इसलिए हम इसे जल्दी यूज नहीं करते हैं, इसे और नॉर्मल रख देता हूँ, वन पे जो था हमारा, एंड बैक कर लेते हैं। अब स्लो मोशन करने का ना जो सबसे बेस्ट तरीका है, स्पीड के ऊपर जाने के बाद आप ये कर्व को यूज़ कर सकते हो। कर्व के ऊपर क्लिक करना, ठीक है। कर्व के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ प्रीसेट्स देखने को मिल जाएंगे, मतलब कि पहले से जो स्लो मोशन का कुछ डिजाइन बनाया हुआ होगा। जैसे कि आप ये मॉन्टेज देख सकते हो, यहाँ फिगर नहीं आ रहे बट आ, मैं इफेक्ट दिखा देता हूँ आपको।
मॉन्टेज के ऊपर मैं जैसे ही क्लिक करूँ तो कुछ इस टाइप का इफेक्ट हमारा बन रहा है। स्टार्टिंग वाला स्पीड में आया, उसके बाद स्लो हुआ। देन ये हीरो के ऊपर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो स्टार्टिंग वाला थोड़ा स्पीड था, देन स्लो हुआ, फिर स्पीड हुआ। बुलेट के ऊपर क्लिक करें तो बुलेट के जैसा स्टार्टिंग में आया, उसके बाद स्लो हुआ, फास्ट हुआ, ठीक है। तो कुछ यहाँ पे बना बनाया हुआ आपको स्पीड वाले मिल जाते हैं जो कि उतना बढ़िया नहीं होते, सभी वीडियो के ऊपर अच्छे से अप्लाई नहीं होता है। इसलिए आपको कस्टम के ऊपर क्लिक करना एंड उसके बाद एडिट के ऊपर क्लिक करना। अब आप यहाँ पे एक एक चीज़ को कंट्रोल कर सकते हो। जैसे अगर आपको ये स्टार्टिंग वाला पार्ट जल्दी में चाहिए तो आप इसे ऊपर कर दो, ठीक है, तो ये स्टार्टिंग वाला पार्ट तुरंत आ जाएगा। अब उसके बाद जब ये इंटर हो रही है यहाँ से, ठीक है, ये वाला सीन से ये इंटर हो रही है, मुझे यहाँ पे स्लो करना है, ओके, क्योंकि एंट्री थोड़ा स्लो मोशन में हो तो बढ़िया लगेगी, ठीक है। तो उसे करने के लिए हमें यहाँ पे ना इसे नीचे करना होगा, ठीक है, इसे थोड़ा सा नीचे कर देंगे। देन उसके बाद आप देखोगे ये जो स्टार्टिंग वाला पार्ट था वो हमारा स्पीड में आया, उसके बाद एंट्री वाला पार्ट स्लो हुआ। और स्लो करना है तो और नीचे कर देंगे, ठीक है, इस वाले पॉइंट को पकड़ के तो स्लो हो जाएगी और भी, ओके। तो इस तरीके से किया जा सकता है। अब अगर आपको दूसरे प्लेसेस पे वीडियो को स्लो करना है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे भी स्लो करना है तो इस पॉइंट को नीचे कर देंगे। अब बोलोगे भाई कहीं पे अगर पॉइंट नहीं है और वहाँ पे मुझे स्लो या फिर फास्ट करना है तो कैसे करूँ, तो आप ये पॉइंट ऐड कर सकते हो। मान लो यहाँ मुझे स्पीड करना है तो ऐड कर देंगे पॉइंट एंड इस पॉइंट को ऊपर कर देंगे, ठीक है। ये वाला आप देख सकते हो, इससे पॉइंट ऐड किया जा सकता है। अब मुझे यहाँ पे ये स्लो थोड़ा और ज़्यादा करना है, इसे थोड़ा ऐसे रखना है, ठीक है, नॉर्मल। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि स्टार्टिंग में क्या हुआ, क्या स्पीड में आया, देन उसके बाद हमने नीचे किया था तो स्लो हो गई, उसके बाद फिर यहाँ स्पीड हुआ, फिर स्लो हुआ, ठीक है। तो ये होता है मतलब कि आपको जहाँ स्पीड करना ऊपर कर देना, जहाँ स्लो करना नीचे कर देना। उसके बाद मेक इट स्मूथर के ऊपर क्लिक करके बेटर क्वालिटी, ये स्टेप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब आप स्लो करते हो ना आपकी वीडियो को तो वो स्मूथ नहीं रहता है। इसे आप जब सेलेक्ट कर लोगे एंड उसके बाद डन करोगे तो आपकी वीडियो बहुत ही स्मूथ रहेगी, बिल्कुल अटकेगी नहीं। क्योंकि स्लो मोशन कर देने से ना और नॉर्मली आप डन कर दोगे तो आपको वीडियो अटकने लगेगी, बट ये बेटर क्वालिटी को करने से आपकी वीडियो अटकेगी नहीं, बिल्कुल स्मूथली स्लो मोशन होगी। और ये प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाए देन डन करके मैं आपको दिखाता हूँ कितना कमाल का हमारा स्लो मोशन हुआ है। देख सकते हो बिल्कुल स्मूथ है, ठीक है। तो इस तरीके से स्लो किया, यहाँ पे भी स्लो हुआ हमारी, तो ये स्लो मोशन वाली काम हो गई। अपनी वीडियोस के ऊपर हम ट्रेंडिंग इफेक्ट से कैसे ऐड कर सकते हैं। ट्रेंडिंग इफेक्ट मतलब ये जो हेलो ब्लर इफेक्ट होते हैं उसे हम कैसे ऐड कर सकते हैं, या फिर सेक इफेक्ट कैसे ऐड कर सकते हैं, फ्लैश इफेक्ट, ठीक है। तो इन्हें ऐड करने के लिए आप जस्ट इफेक्ट वाले सेक्शन के ऊपर आना, आप देख सकते हो यहाँ इफेक्ट का एक सेक्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, देन वीडियो इफेक्ट के ऊपर आपको क्लिक करना, देन यहाँ पे आपको ट्रेंडिंग वाले सेक्शन में बहुत सारे इफेक्ट मिल जाएंगे, ठीक है। जितने भी ट्रेंडिंग इफेक्ट्स आपने इंस्टाग्राम पे देखा होगा वो सारे के सारे यहाँ पे मिल जाएंगे, यूट्यूब शॉर्ट्स पे देखा होगा बहुत सारे मिल जाते हैं। जैसे कि आ, मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे करके दिखाता हूँ, ये एच डी आर, ठीक है, एच डी आर इफेक्ट बहुत ज़्यादा ट्रेंड पे चला था बहुत दिनों तक और अभी भी ट्रेंड पे है। और इसे अप्लाई करने के बाद देख सकते हो हमारी वीडियो कुछ ऐसी बन गई है। इसे अप्लाई करना बहुत ही सिंपल होता है, कोई भी इफेक्ट को अप्लाई करना सिंपली सा उस इफेक्ट के ऊपर क्लिक कर देना होता है, ठीक है। एंड उसके बाद जस्ट डन करना है और आप देख सकते हो इफेक्ट अप्लाई हो गई एच डी आर वाली। बट ये इस वीडियो के ऊपर उतना अच्छा नहीं लग रहा है तो इसलिए हम इसे डिलीट कर देते हैं, कोई और इफेक्ट ऐड करते हैं। तो वीडियो इफेक्ट के ऊपर हम जाते हैं एंड उसके बाद यहाँ पे हमें बहुत सारे इफेक्ट्स देखने को मिलेगा। तो स्क्रॉल करके मैं यहाँ पे जो ट्रेंडिंग एक हेलो ब्लर इफेक्ट है इसे चूज़ कर लेता हूँ एंड उसके बाद डन करते तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा ये वाला इफेक्ट ऐड हो गया। बट इस वाली वीडियो के ऊपर उतनी सही नहीं लग रही ना, तो चलो दूसरे वीडियो के ऊपर अप्लाई करते हैं। तो इसका स्टार्टिंग में ऐड करके दिखाऊँ, देन आपको देख सकते हो यहाँ पे ये हेलो ब्लर इफेक्ट जो कि बहुत ही ट्रेंड पे और वीडियो को देखने में भी काफ़ी बढ़िया बना रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ से इफेक्ट ऐड कर सकते हो। अगर आपको कुछ सेक इफेक्ट या फिर कुछ और इफेक्ट्स वो ऐड करना है तो वो भी आपको मिल जाएगा। जैसे कि ये सेक वाला इफेक्ट है ये भी मिल जा रहा है हमें। एक ये अभी अभी नया वाला ऐड किया गया, ठीक है, फ्लॉड स्कैनिंग वाला, ये भी काफ़ी कमाल का लग रहा है यार, ये तो इसे भी यूज किया जा सकता है। ओके, और भी यहाँ पे ये फ्लैश इफेक्ट हैं, बहुत सारे इफेक्ट्स हैं। यूज़ करने का तरीका मैंने आपको दिखा दिया, अब आप आराम से इसे यूज़ करके देखना, बहुत सारे एंड बहुत अमेजिंग अमेजिंग इफेक्ट्स हैं, ठीक है। इन्हें आप यूज़ करना, मैं एक दो यूज़ करके दिखाता हूँ। ये वाइब्रेशन वाला अच्छा लग रहा है तो इसे रखते हैं एंड देख सकते हो कितना कमाल का यहाँ फ्लैश इफेक्ट और सेक इफेक्ट ऐड करें, मस्त लग रही है हमारी वीडियो यार। ओके, नाउ इसी इफेक्ट वाले सेक्शन में आपको एक बॉडी इफेक्ट का भी सेक्शन मिल रहा होगा, ठीक है। इसके ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे और अमेजिंग अमेजिंग आपको इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे। जैसे कि आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, ठीक है, ये वाला एपरेट वाला, एपरेट टू, ठीक है, ये एपरेट टू के ऊपर मैं क्लिक किया, थोड़ा सा यहाँ पे हमें लोडिंग हो रहा है, वेट करना होगा। एंड वेट करने के बाद आपको देख पाओगे आपकी वीडियो पे एक कमाल का इफेक्ट ऐड हो जाएगा जो कि बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग पे है, ठीक है। इसे ये हो गया हमारा लोडिंग एंड डन करते देन उसके बाद आप देख सकते हो हमारे वीडियो के ऊपर ये अप्लाई हो रहा है जो कि बहुत ज़्यादा ट्रेंड पे आपने देखा भी होगा। इसे हम कंट्रोल भी कर सकते हैं, एडजस्ट के ऊपर जाकर स्पीड को थोड़ा कम कर लेते हैं यार, क्योंकि बहुत स्पीड में ये हो रहा है, ठीक है। तो इतना रख लेते हैं एंड उसके बाद डन करते हैं तो देख सकते हो ये इफेक्ट ऐड हो गई। उसके बाद और भी हमें यहाँ वीडियो इफेक्ट मिलता है, ठीक है। बॉडी इफेक्ट के ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारे और भी इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे। फॉर एग्जांपल ये वाला आप इफेक्ट देख सकते हो, ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड पे, ठीक है। कॉपी शेयर इस टाइप का जो वीडियो था उसमें भी ये क्रिएट किया गया था, ये वाला इफेक्ट भी आप देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब जितने भी ट्रेंडिंग इफेक्ट्स हैं ना वो यहीं से capcut से ही लिए जाते हैं यार। मतलब जितने भी आप रील वीडियोस देखते हो ना वो या तो capcut एप्लीकेशन से बनाया जाता है या फिर मोशन निंजा एप्लीकेशन, क्योंकि ये दो एप्लीकेशन ही सबसे बेस्ट हैं रील वीडियोज़ के लिए। तो capcut के बारे में तो हम जानेंगे ही सारा चीज़, ठीक है। तो इन्हीं इफेक्ट को यूज़ किया जाता है। अब कोई सा भी अप्लाई करने ना, और यहाँ पे बहुत सारे हैं, ऐसा नहीं कि कुछ ही इफेक्ट्स हैं, बहुत सारे इफेक्ट आप देख सकते हो। कुछ सुपर पावर वाले भी इफेक्ट हैं, जैसे कि अपने आँखों में आप फायर लगा सकते हो, ठीक है, लाइटनिंग आईज, फ्लेमिंग आईज, आंखों में आग लगाने वाला चीज़ किधर गया, जल्दी से दिख जा, हाँ ये वाला फ्लेम आई, ठीक है। आप देख सकते हो हमारी आंखों में आग लग चुकी है, आप इसमें भी देख सकते हो, ठीक है। तो इस टाइप का इफेक्ट जितने भी ट्रेंड वाले ना सारा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। कोई सा भी आप आराम से यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। मैं कुछ यूज़ करके दिखाता हूँ आपको, जैसे कि ये वाला आप देख सकते हो फायर वर्क वाला कुछ ऐसा इफेक्ट है, ठीक है। एंड उसके बाद एक बटरफ्लाई का विंग्स भी है यहाँ पे। यार ये इफेक्ट से दिख नहीं रहे हैं क्योंकि लोड हुए नहीं है, ठीक है, तो इसीलिए ये इफेक्ट से दिख नहीं रही है, बट अप्लाई करने के बाद तो देख ही सकते हो कितना कमाल का लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे कुछ विंग्स वाले इफेक्ट भी हैं, जैसे कि ये वाला देख सकते हो, एक ये विंग्स वाला इफेक्ट है, अब विंग्स, हाँ विंग्स सही बोला मैंने, ठीक है। एंड उसके बाद एक ये वाला भी है, आप देख सकते हो। तो काफ़ी कमाल के इफेक्ट्स हैं, यहाँ पे कोई सा भी यूज़ किया जा सकता है। मैं इसे रखता हूँ एंड उसके बाद इसे डन कर लेते हैं। नाउ अपनी वीडियोज में कमाल के एनिमेशन हमें कैसे ऐड कर सकते हैं। एनिमेशन मतलब कि सेक इफेक्ट और लूप में जो थोड़े इफेक्ट चलते हैं वाले, चलो मैं करके दिखाता हूँ यार, ठीक है। तो अपनी वीडियोज में एनिमेशन ऐड करने के लिए आपको क्या करना ना, आपको जहाँ भी ऐड करना है, मान लो ये जो हमने यहाँ पे एक हेलो ब्लर ऐड किया है ना, इसके बाद हमें ऐड करना है, ठीक है। यहाँ पे जैसे ये हेलो ब्लर अभी खत्म होने वाला है, हाँ खत्म हो गया, यहाँ एनिमेशन ऐड करना है तो सिंपली से इसके ऊपर क्लिक करके इसे स्प्लिट कर लेंगे, ठीक है। स्प्लिट कर लेना, उसके बाद आपको एनिमेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना। देन यहाँ पे ना आपको तीन टाइप के एनिमेशन मिलते हैं, ठीक है, in animation, out and combo. इनका अगर आप यूज़ करोगे, ठीक है, इन एनिमेशन का आप यूज़ करोगे तो आपके वीडियो के स्टार्टिंग में ये वाला इफेक्ट अप्लाई होगा। जैसे कि ये वाला देख सकते हो, ये हमारे वीडियो के स्टार्टिंग में अप्लाई हो रहा है। जितना भी मैं इफेक्ट यहाँ यूज़ करूँगा सारे वीडियो के स्टार्टिंग में ही अप्लाई होगा। और उसके बाद अगर हम आउट एनिमेशन की बात करते हैं तो आउट के ऊपर अगर मैं क्लिक करूं तो हमारी वीडियो जो होगी वो आउट में मीन्स ऐड होगी, ठीक है। आप देख सकते हो ये आउट में ये हमारी अप्लाई हो रही है। फोल्ड यूज़ कर रहा हूँ तो फोल्ड जो होगी वो हमारी वीडियो के लास्ट में यूज होगी। तो जो भी इफेक्ट आप यूज़ करोगे वो आउट में जाएगा, इन में अगर आप रह के यूज़ करोगे तो इन में रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको कुछ इफेक्ट्स दिखाता हूँ, जैसे कि अनफोल्ड। ये अनफोल्ड इफेक्ट बहुत ही कमाल का है, इसका सिर्फ आप ड्यूरेशन को अच्छे से फिक्स कर लेना। इसका जो ये ड्यूरेशन है ना उसे आप 0.3 कर लो, बहुत ही कमाल का सेक इफेक्ट आपको मिलेगा। कोलिजन ये भी बहुत ही बढ़िया वाला है। देन उसके बाद यहाँ स्क्रॉल करोगे तो आपको एक टर्ब्यूलेंस मिलेगा, ये भी काफ़ी कमाल का सेक इफेक्ट हमें प्रोवाइड करता है, ये वाला भी, ठीक है। तो जो सेक इफेक्ट आपको पसंद आएगा या फिर जो एनिमेशन आपको पसंद आएगा उसे सेलेक्ट कर लेना। देन उसके बाद आपको डन करोगे तो आप देख पाओगे कि यहाँ पे हमारी वीडियो में ये वाला एनिमेशन ऐड हो गई है, ठीक है। तो इस तरीके से ऐड किया जा सकता है। इसमें आपको एक और चीज़ मिलता है, एनिमेशन में ही मैं जाता हूँ एंड इन को कुछ नहीं रखता हूँ, आउट को भी कुछ नहीं रखता हूँ। एक कॉम्बो का आपको सेक्शन मिलेगा, कॉम्बो में आप जाओगे ना तो यहाँ पे बहुत सारे ट्रेंडिंग इफेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, इसे स्क्रॉल करने के बाद आपने ये वाला इफेक्ट बहुत ही देखा होगा, ये वाला एंड ये वाला, ये सब जो इफेक्ट्स हैं वो आप इंस्टाग्राम रील पे बहुत देखे होगे यार, क्योंकि यहीं से यूज किया जाता है और इसे बढ़िया लगते हैं, देख सकते हो कितना बढ़िया लग रहा है, ठीक है, इस टाइप का इफेक्ट। देन उसके बाद आपने बहुत बार ये वाला इफेक्ट भी देखा होगा, मैं दिखाता हूँ आपको पेंडुलम वाला, पेंडुलम वाला। तो ये जितने भी इफेक्ट्स हैं ना, ये सारे इफेक्ट यार यहीं से यूज़ किए जा रहे हैं, ठीक है। तो जो भी आपको अच्छा लग जाता है आप उसे सेलेक्ट करना। मैं यहाँ पे ये वाला सेलेक्ट करता हूँ, देखते हैं कितना बढ़िया लगता है। ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, सही नहीं है उतना, ये वाला बढ़िया है, या फिर इसे रखते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद डन करेंगे तो आप देख पाओगे हमारी वीडियो में एनिमेशन भी ऐड हो गई। ओके, नाउ वीडियोस में ऑटो वेलोसिटी हमें कैसे कर सकते हैं, मतलब कि वीडियोस को ऑटो वेलोसिटी में होता है क्या है ना, अरे यार मैं करके दिखाता हूँ, ठीक है, बोलना क्या। इस वाली वीडियो के ऊपर हम ऑटो वेलोसिटी अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो वीडियो के ऊपर सिंपली से क्लिक करते हैं एंड उसके बाद स्टाइल का आपको एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप पूरा स्क्रॉल करना, ठीक है। स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको एक ऑटो वेलोसिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये यहाँ पे आप देख सकते हो ऑटो वेलोसिटी हमें मिल गया, इसके ऊपर क्लिक कर देना एंड उसके बाद थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, ठीक है। आपको थोड़ा सा वेट करोगे देन उसके बाद इसका मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ, ठीक है। और ये जो ऑटो वेलोसिटी है ना, कुछ दिन पहले बहुत ही ट्रेंड पे था, अभी भी ट्रेंड पे है। इसे डन कर लेते हैं एंड उसके बाद मैं इसे प्ले करके दिखाऊं तो आप देख पाओगे कि ये वीडियो हो क्या रही है कि कभी चल रही है कभी अटक रही है, कभी चल रही कभी अटक रही है। तो ये देखने में ना बहुत ही बढ़िया लगता है। ओके, तो इस तरीके से आप इसे ऑटो वेलोसिटी भी कर सकते हो अपनी वीडियो के ऊपर। अगर इस वाली वीडियो में उतना सही से क्लियरली नहीं समझ आए तो मैं एक और वीडियो यहाँ पे ऐड करता हूँ एंड उसमें आपको करके दिखाता हूँ। जैसे कि ये एक मेरी वीडियो, इसे सेलेक्ट करके ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। एंड उसके बाद इसके ऊपर मैं ऑटो वेलोसिटी अप्लाई करने के लिए सिंपली सा इसके ऊपर टैप करते हैं, स्टाइल के ऊपर जाते हैं एंड यहाँ से ऑटो वेलोसिटी को सेलेक्ट करके जस्ट थोड़ा सा वेट करेंगे। देन उसके बाद आपको देखना हमारी वीडियो कितनी कमाल की लगेगी देखने में। हो गया अप्लाई, डन कर दे एंड उसके बाद मैं इसे प्ले करके देखूँ तो आपको देख सकते हो कहीं पे वीडियो रुक रही, कहीं पे चल रही, रुक रही, चल रही, रुक रही, चल रही, बहुत ही कमाल का लग रहा है, आप देख सकते हो। ओके, तो इस तरीके से ऑटो वेलोसिटी को हम यूज़ कर सकते हैं, अपनी वीडियो को हटाते हैं। ओके, वीडियोस के बैकग्राउंड को हम कैसे रिमूव कर सकते हैं, तो बहुत ही सिंपल होगा। अपनी वीडियो के ऊपर आप क्लिक करना एंड स्क्रॉल करने के बाद आपके सामने यहाँ पे एक कटआउट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर टैप कर देना। देन उसके बाद आपको रिमूव बैकग्राउंड, कस्टम, क्रोमा सब मिलता है, बट इनमें से सिंपली से आपको रिमूव बैकग्राउंड को यूज़ करना, ठीक है। इसके ऊपर सिंपली से क्लिक कर दोगे ना, देन उसके बाद आपको देख पाओगे कि ये ऑटोमेटिकली आपका जो बैकग्राउंड होगा उसे रिमूव कर देगा। एक यहाँ पे काउंटडाउन चलता है, ये जैसे ही हंड्रेड परसेंट हो जाए देन उसके बाद आपकी वीडियो के बैकग्राउंड को ये रिमूव कर देगा। ओके, तो ये 99 हो गए, 100 हो गए। मैं प्ले करके दिखाऊं तो देख सकते हो बिल्कुल परफेक्ट वीडियो के बैकग्राउंड को ये रिमूव कर देता है। अब उसके बाद आप इसे किसी और बैकग्राउंड के साथ यूज कर सकते हो। ओके, तो यहाँ से आप अपनी वीडियो का बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हो। मैं फ़िलहाल नॉर्मल रहने देता हूँ।
कलर ग्रेडिंग, कलर ग्रेडिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, ठीक है। जैसे कि इस वाली वीडियो को आप देख सकते हो, ये नॉर्मल से वीडियो। अब इसे कलर ग्रेड करके हम अपनी वीडियो को बहुत ही कमाल का लुक प्रोवाइड कर सकते हैं। ओके, तो कलर ग्रेडिंग करना बहुत ही हार्ड नहीं होगा। अपनी वीडियो के ऊपर आपको क्लिक करना, देन स्क्रॉल करोगे ना तो आपके सामने एक एडजस्ट का ऑप्शन आएगा या फिर फिल्टर का, दोनों में से किसी के ऊपर भी आप क्लिक कर सकते हो। तो मैं फिल्टर के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे ना बहुत सारे फिल्टर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। लिटरली बता रहा हूँ, बहुत सारे फिल्टर यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो फिल्टर है ना वो सारे हमें बहुत सारे सेक्शंस में देखने को मिलते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप जैसे तो फीचर वाला सेक्शन है, एंड उसके बाद ये पोर्ट्रेट का सेक्शन है, एंड और भी बहुत सारे यहाँ पे सेक्शन है, देख सकते हो लाइफ है, फूड है, ठीक है। तो इन सारे सेक्शन में से कुछ कुछ इफेक्ट जो सही में बढ़िया वाले हैं उन इफेक्ट को मैंने जस्ट पिक आउट किया है और अपने फेवरेट वाले सेक्शन में ऐड कर लिया, ठीक है। तो मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ इन इफेक्ट को, देन आप कैसे गेन कर सकते हो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो जस्ट ब्लैक गोल्ड को मैं सेलेक्ट करूं एंड उसके बाद ये था हमारा बिफोर, ये है आफ्टर। तो इसमें होगा ये ना कि आपके जितने भी कलर्स होंगे वो सारे ब्लैक हो जाएंगे, देख सकते हो ब्लैक, और आपका जो बॉडी का कलर होगा आ, वो रहेगा यहाँ पे, ठीक है। ये वाला इफेक्ट से ऐसा होता है। एंड ऑरेंज ब्लू को सेलेक्ट करें तो कुछ इस तरीके का आपको इफेक्ट देखने को मिलेगा। ये वाला जो ऑरेंज ब्लू वाला इफेक्ट है ना वो अगर आप स्काई का कोई वीडियो यूज़ करो, जैसे कि आ, हमारे प्रीवियस वाली वीडियो में स्काई था ना, हाँ ये वाली वीडियो में, तो स्टार्टिंग वाली वीडियो में जाता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं अगर ये ऑरेंज ब्लू को ऐड करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो स्काई कितना अच्छे से एडिट हो गया, ठीक है। तो जब आप स्काई वाली वीडियो को अगर कलर ग्रेड कर रहे हो तो वहाँ पे आप ये ऑरेंज ब्लू को यूज़ कर सकते हो, बहुत बढ़िया फिल्टर है। देन उसके बाद ये जो वन डे है ये सभी पे अच्छे लगते हैं, ये वाले वीडियो पे भी आप देख सकते हो अच्छा लग रहा है। एंड मैं ये जो वाली वीडियो है इसके ऊपर अगर अप्लाई करके दिखाऊँ तो यहाँ पे भी बढ़िया लग रही है, ठीक है। देन उसी तरीके से यहाँ पे आपको एक सेंटा मोनिका भी है, ये भी बढ़िया लगता है। एक और ये इफेक्ट है, ये भी सही वाले, ठीक है। और फीचर वाले सेक्शन में ना आपको काफ़ी सारे अच्छे वाले इफेक्ट मिलते हैं। ये सेंटा मोनिका यहाँ मिल जा रहा है, ऑरेंज ब्लू भी यहीं पे मिल जा रहा है। देन उसके बाद इसे स्क्रॉल करोगे तो ब्लैक गोल्ड भी यहीं पे आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। इस तरीके का यहाँ पे आपको बहुत सारे इफेक्ट मिलेंगे, जो पसंद आ जाता है आप उसे सेलेक्ट कर सकते हो। मैं फिलहाल किसी को नहीं सेलेक्ट कर रहा हूँ। अब उसके बाद एडजस्ट के ऊपर जाके आप यहाँ से कलर ग्रेडिंग कर सकते हो, ओके। तो कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल होगा। आपको यहाँ पे बहुत सारे टूल मिलेंगे, जैसे सेचुरेशन, इससे क्या होता है कि ये आपका कलर्स बढ़ जाता है, आप देख सकते हो कलर्स कम हो रहे, कलर्स बढ़ जा रहे अगर हम इसे इंक्रीज कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत बढ़ा लेना, देख लेना, ठीक है। उसके बाद कॉन्ट्रास्ट को इंक्रीज करने से थोड़े से कलर जो होते हैं ना वो मीन्स लाइटेन टाइप के हो जाते हैं, ज़्यादा हमें शार्प दिखते हैं। देन ब्राइटनेस तो आपको पता ही होगा, इसे कम करेंगे तो काला टाइप का हो जाएगा, ज़्यादा करेंगे तो गोरा टाइप का हो जाएगा। तो इसे थोड़ा सा हाई रखते हैं एंड उसके बाद शार्पन के ऊपर जाके इसे इंक्रीज कर देंगे सो डैट हमारी वीडियो की क्वालिटी सही हो जाए। देन उसके बाद जो कलर ग्रेडिंग के लिए सबसे इंपॉर्टेंट वो एच एस एल, तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक एक कलर का हमें कंट्रोल मिल जाता है। जैसे कि ग्रीन कलर के ऊपर टैप करें तो हमें ग्रीन कलर का सारा यहाँ कंट्रोल मिल गया। ग्रीन कलर को अगर दूसरे कलर में हमें कन्वर्ट करना है तो यहाँ से इसे जस्ट हम थोड़ा सा आगे पीछे कर देंगे कन्वर्ट हो जाएगी। जैसे कि देख सकते हो पीछे किया तो पीला पीला हो गया, आगे किया तो डार्क एंड ग्रीन हो गया, ठीक है। तो इससे आप कलर चेंज कर सकते हो। देन उसके बाद मैं ये कलर थोड़ा पीला पीला ही कर देता हूँ, ठीक है। एंड ये जो सेकंड है सेचुरेशन है, इसका मतलब तो आपको पता ही चल गया है। देन लाइट आप यहाँ से इसका कम ज़्यादा कर सकते हो, तो नॉर्मल ही रहने देते हैं। उसके बाद पीला कलर को टच करते हैं एंड इसे ग्रीन में कन्वर्ट कर सकते हैं और डार्कन या फिर रेड कलर में कर सकते हैं। मतलब ऊपर वाले का मतलब आप समझ चुके हैं, इससे हमारा जो कलर होगा वो चेंज होगा। इससे कलर का इंटेंसिटी बढ़ा सकते हैं, इससे कलर को कम या ज़्यादा कर सकते हैं ब्राइटनेस को, ठीक है। तो आप एक एक कलर को कंट्रोल करके यहाँ से कलर ग्रेडिंग कर सकते हो एंड उसके बाद हो गई कलर ग्रेडिंग, ठीक है। एंड डन करते हैं तो आप देख सकते हो हमारी वीडियो काफ़ी कमाल की लग रही है। ओके, तो इस तरीके से की जा सकती है colour grading. Face retouching, face retouching मतलब क्या होता है ना कि आप ये वीडियो देखो, ठीक है, इनकी ये दीदी की जो वीडियो है आप इनका फेस देख सकते हो कितना मस्त है यार, मीन्स स्मूथ है, ठीक है, और बिल्कुल मीन्स अच्छा लग रहा है देखने में, ठीक है। पूरा मेकअप ये सब किया हुआ है और वीडियो देखने में बढ़िया लग रहा है। तो फेस रिटचिंग का मतलब ये होता है कि अपने फेस को बढ़िया बनाना, ठीक है। तो फेस को हम अपने बढ़िया बना सकते हैं। तो इस वाले वीडियो के ऊपर मैं जाता हूँ। अब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि इनका फेस उतना सही नहीं है, बट हाँ इसमें थोड़ा बहुत ग्लो ये सब की कमी है तो उसे हम ऐड करेंगे, अपने फेस को गोरा भी हम करेंगे, ठीक है। तो कैसे की जाती है, बहुत ही सिंपल होगा। आप अपने वीडियो के ऊपर क्लिक करना एंड अपने फेस को गोरा करने के लिए आपको स्क्रॉल करना है। बट आप एक चीज़ नोटिस किए क्या कि मैंने यहाँ पे लगभग ऑलमोस्ट टूल के बारे में आपको बता दिया है। जैसे कि स्प्लिट का मैंने यूज़ आपको बता दिया, स्पीड का यूज़ बता दिया, एनिमेशन का, स्टाइल का, डिलीट का, कटआउट का, वॉल्यूम का मैं नहीं बताया ना, तो वॉल्यूम बहुत सिंपल है, यहाँ से वॉल्यूम आगे मतलब कि कम ज़्यादा की जा सकती है। देन उसके बाद आप एक्सट्रैक्ट ऑडियो के अगर ऊपर आप क्लिक करोगे तो ऑडियो यहाँ से आपकी वीडियो में जो भी ऑडियो होगी वो निकल जाएगी, ठीक है, बस यही होता है। देन एडिट के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ से आप इसे क्रॉप कर सकते हो, फिर रोटेट कर सकते हो। ये और फिल्टर और एडजस्ट का तो मैंने अभी आपको टूल मीन्स यूज़ दिखाया। देन इनहेंस का अब मैं आपको यूज़ दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो इनहेंस के ऊपर आपको क्लिक करना एंड फेस के ऊपर जाना। और यार इतने सारे टूल्स के बारे में मैंने आपको बता दिया, और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो भाई ये सही चीज़ नहीं है यार, लाइक कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे face, parts of face, makeup, manual, ये चार ऑप्शन मिलते हैं, ठीक है। फेस में आप जाओगे तो फेस को आप एडिट कर सकते हो, थोड़ा अच्छे वाले पोस्चर पे हम जाते हैं, यहाँ पे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद इवेंट को अगर आप इंक्रीज करोगे ना तो आपका फेस स्मूथ होगा। स्मूथ के ऊपर जाओगे, इसे भी इंक्रीज करोगे तो आपका फेस स्मूथ होगा, बट ये कुछ ज़्यादा हो गया है ना, तो इसे थोड़ा कम कर देते हैं, इतना रखते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद स्किन कलर के ऊपर जाके आप यहाँ से स्किन कलर को सिलेक्ट कर सकते हो। अगर काला किसी को करना है तो इसे सेलेक्ट कर लेना, थोड़ा ब्लैक ब्लैक हो जाएगा, एंड बढ़ा दोगे तो और ब्लैक हो जाएगा। अगर गोरा करना है तो इसके ऊपर क्लिक करना एंड यहाँ से इसे इंक्रीज करोगे तो गोरा हो जाओगे, ठीक है। तो सेलेक्ट कर लेना जो सही लगेगा। एंड ब्राइटनेस के ऊपर जाके आप अपने ग्लो ला सकते हो। जैसे कि इसे मैंने इतना इंक्रीज किया तो देख सकते हो ग्लो बढ़ जा रही, कम हो जा रही, तो थोड़ा रखते हैं यार, इंसान जैसा रहने देते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद वाइट के ऊपर क्लिक करोगे ना तो आपका अगर तिथ दिख रहा है तो उसे आप ग्लो कर सकते हो। देन पार्ट्स ऑफ फेस के ऊपर जाके आप अपने सारे फेस का पार्ट को एडिट कर सकते हो। जैसे कि आईज़ के ऊपर जाएं, बिग आई को अगर सेलेक्ट करेंगे और इसे इंक्रीज करेंगे तो हमारी जो आँख का साइज है ना वो बढ़ जाएगा, आप देख सकते हो, ठीक है। तो आँख का साइज यहाँ से बढ़ा सकते हो। नोज़ के ऊपर जाके अगर आपकी नाक थोड़ी मीन्स लंबी है या कुछ भी एरर है तो आप यहाँ से उसे सॉल्व कर सकते हो। देन मेकअप के ऊपर अगर आप जाओगे तो यहाँ पे आपको कुछ मेकअप्स मिलते हैं देखने को, जो कि मीन्स पूरा किट रहता है, ठीक है। देख सकते हो यहाँ पे एक क्लिक कर रहा हूँ, लिप्स, फेस, आईब्रो सारा चीज़ एडिट कर रहा है। बट अगर आपको खुद से सारा ऐड करना है तो इसे नन कर देना, आई लेसेस के ऊपर जाना एंड यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो, बहुत सारे आपको मिल जाएंगे, देख लेना जो अच्छा लगेगा उसे सेलेक्ट करना। आई शैडो के ऊपर जाओगे तो यहाँ पे आई शैडो भी मिल जाता है। अब देखो यार मुझे तो लड़की, मतलब मैं तो लड़की नहीं हूँ ना, तो उतना <laughs> पता नहीं है कौन सा कैसा सही रहेगा मेकअप के बारे में, तो देख लेना आप अपने हिसाब से। एंड लिपस्टिक के ऊपर जाओगे तो यहाँ से लिपस्टिक भी गेन कर सकते हो और डन करेंगे। देन आप देख पाओगे आपका जो फेस है वो काफ़ी कमाल का लग रहा है यार एज़ कंपेयर टू बिफोर वाला। ओके, तो इस तरीके से फेस रिटचिंग की जा सकती है। नाउ थ्री लेयर या फिर five layer, two layer, four layer वाली वीडियो जो कैसे बना सकते हैं, तो उसे बनाने के लिए ना सबसे पहले आप capcut ओपन करना, न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर जाना एंड जितना भी लेयर का आपको वीडियो बनाना है, ठीक है, उन सारे वीडियोज़ को आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि मुझे आ, तीन लेयर की वीडियोज़ बनानी है तो मैं यहाँ पे तीन वीडियोज़ को सेलेक्ट करूँगा, तो मैं कुछ तीन वीडियोज़ को सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। तीन वीडियोज़ को मैंने सेलेक्ट किया। अब उसके बाद आपको क्या करना है ना, सिंपली सा कॉलेज के ऊपर क्लिक कर देना है एंड थोड़ा सा वेट करोगे देन आपको जो थ्री लेयर वाली वीडियो है वो बन जाएगी। कुछ नहीं करना पड़ा, सिर्फ वीडियो को सेलेक्ट किया एंड उसके बाद कॉलेज के ऊपर क्लिक करेंगे एंड हमारी वीडियो बन जाएगी। ये प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाए देन उसके बाद मैं आपको यहाँ पे आपको रिजल्ट दिखाता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हो एक क्लिक में तीनों वीडियोज हमारी यहाँ पे ऐड हो गई, ऊपर में वो वाली वीडियो, नीचे में ये सारी वीडियोज हैं, ठीक है। हाँ पता है यार मैंने मीन सही से नहीं रखा, ऊपर नीचे कोई भी हो गया। अब इसमें आप एक चीज़ और कर सकते हो, यहाँ पे इसका फॉर्मेट भी चेंज कर सकते हो कि किस टाइप का आपको थ्री लेयर वाली वीडियो चाहिए। जैसे कि इस टाइप का चाहिए होगा तो इसे रख सकते हो एंड उसके बाद ऐसा भी रखा जा सकता है। बहुत सारे यहाँ पे आपको फॉर्मेट्स भी मिल जाते हैं, ठीक है। तो अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो। बट ये वाला ट्रेंडिंग पे मतलब स्टार्टिंग वाला, तो इसे को सेलेक्ट करना, देन उसके बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करोगे तो थ्री वीडियोज़ वाली वीडियो बन गई और आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। एंड उसके बाद अगर इसे आपको डिवाइस में सेव करना है तो एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर टैप कर देना एंड सेव हो जाएगी आपके डिवाइस में। ओके, ना अपने बैकग्राउंड को हम चेंज कैसे कर सकते हैं, जैसे कि अगर आप ग्रीन पर्दे के सामने कुछ बोल रहे हो या फिर कुछ रिकॉर्ड कर लो, देन उसके बाद आप बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हो। कैसे, चलो देखते हैं। एक नया प्रोजेक्ट बनाएंगे एंड सबसे पहले आपको यहाँ पे अपनी बैकग्राउंड को ऐड करना होगा, ठीक है। तो फोटोज वाले सेक्शन के ऊपर हम जाते हैं एंड फोटोज वाले सेक्शन के ऊपर जाके जो भी बैकग्राउंड हमें रखना होगा उस वाले बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक बैकग्राउंड सेलेक्ट करता हूँ जो कि मैंने काफ़ी समय पहले इंस्टॉल करके रखा था, ये वाला बैकग्राउंड, ठीक है। इसे सेलेक्ट किया एंड ऐड के ऊपर क्लिक करेंगे तो मतलब कि सबसे पहले आपको बैकग्राउंड ही ऐड कर लेना होगा। देन उसके बाद यहाँ पर स्क्रॉल करोगे ना तो आपके सामने एक फॉर्मेट का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर क्लिक करना एंड अपना फॉर्मेट को आप सेलेक्ट कर सकते हो। सिक्सटीन इस टू नाइन सेलेक्ट करते हैं एंड अपनी फ़ोटो को थोड़ा जूम कर लेते हैं, कुछ ऐसा बन गया। देन स्क्रॉल करने के बाद हमें यहाँ पे एक एडजस्ट का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर जाएंगे और उसके बाद लास्ट में आपको एक विंटेज मिलेगा, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करके इसे इंक्रीज कर देंगे तो कॉर्नर वाला साइड कुछ इस टाइप का ब्लैक हो जाएगा, ठीक है। डन करते देन उसके बाद ओवरले के ऊपर आपको क्लिक करना होगा एंड उसके बाद ऐड ओवरले के ऊपर क्लिक करना है और अपनी वीडियो वाले सेक्शन के ऊपर जाके ग्रीन स्क्रीन वाले वीडियो को सेलेक्ट करके जस्ट ऐड कर लेना है, ठीक है। ऐड हो जाए देन उसके बाद यहाँ स्क्रॉल करोगे तो आपके सामने कटआउट का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर क्लिक करना, क्रोमा की के ऊपर क्लिक करना और ग्रीन कलर को सेलेक्ट करके इसका इंटेंसिटी के ऊपर क्लिक करके इसे इंक्रीज कर देना। देन आप देख पाओगे क्रोमा की से हमारा ग्रीन कलर हट जा रहा है एंड डन करेंगे तो आप देख सकते हो बैकग्राउंड चेंज हो गया, ग्रीन से ये वाला बैकग्राउंड हो गया, ठीक है। अब इसे का जो ड्यूरेशन है उसे अपनी वीडियो का ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग फिक्स कर लेंगे एंड आप देख सकते हो बैकग्राउंड चेंज हो चुकी है। और इसे थोड़ा बहुत आप अच्छे से एडजस्ट कर सकते हो, जैसे कि थोड़ा ज़्यादा है ना तो इसे अच्छा से एडजस्ट कर देते हैं एंड हो गया फाइनल, ठीक है। तो इस तरीके से किया जा सकता है। वीडियोज़ में हम सब टाइटल कैसे ऐड कर सकते हैं, तो सब टाइटल मतलब क्या होता है ना कि आपको मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करके अपनी वीडियो को आप ऐड कर लो, ओके। तो यहाँ पे हम वीडियो को ऐड कर लेते हैं। सब टाइटल का मैं आपको सबसे पहले एग्जांपल दिखाता हूँ, ये देख सकते हो। यहाँ पे क्या है कि जो भी माहेश्वरी सर बोल रहे हैं वो यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, आप देख सकते हो। इसी को सब टाइटल बोला जाता है। तो कैसे किया जाता है, बहुत सिंपल होता है। आप अपनी वीडियो को सबसे पहले ऐड कर लेना। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे अपनी वीडियो तो नहीं ऐड करूँ क्योंकि मैंने अभी शूट करके नहीं रखा हुआ है कोई वीडियो। मैं ये ये आई वाले वीडियो को मतलब कि सेलेक्ट करके ऐड कर लेता हूँ। ये वाले वीडियो मैंने एआई की हेल्प से बनाया था, ठीक है। और ये यहाँ पे हमारी वीडियो है, इसमें एआई के द्वारा मीन्स मैंने सारा चीज़ किया है, ये बोल रहा है, बस वीडियो हमारी है। अब इसमें हमें सब टाइटल ऐड करना है, तो सब साइड सब टाइटल ऐड करने के लिए टेक्स्ट के ऊपर हम क्लिक करेंगे। देन उसके बाद हमें काफ़ी सारे ऑप्शन मिलता है। जस्ट उसके बाद क्या करना ना, आप यहाँ पे ऐड टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना एंड उसके बाद आप जो भी बोल रहे हो, ठीक है, जैसे कि मेरे जो वीडियो है उसमें मैं बोल रहा हूँ ये वीडियो एआई की हेल्प से बनाया गया है, तो यहाँ पे हम जस्ट लिखेंगे ये वीडियो एआई की हेल्प से बनाई गई है, तो बनाई गई है उसको सेकेंड लाइन में लिखते हैं क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा लंबा लाइन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पे आप फॉन्ट के ऊपर क्लिक करोगे तो काफ़ी सारे आपको यहाँ फॉन्ट मिलेंगे। इंग्लिश लैंग्वेज में आपको जाना, देन यहाँ बढ़िया वाले फॉन्ट मिलेंगे, ठीक है। तो इंग्लिश के ऊपर हमने क्लिक किया और उसके बाद नीचे जाएंगे तो काफ़ी सारे फॉन्ट मिलते हैं, चलो देखते हैं उन्हें हम। तो ये वाला फॉन्ट भी काफ़ी बढ़िया लग रहा है। देन उसके बाद ये सेलेक्ट करें और मीन्स यहाँ पे ना काफ़ी सारे फॉन्ट आपको देखने को मिल जाएगा, देख सकते हो इतने सारे फॉन्ट हैं कि हाँ कुछ ना कुछ बढ़िया वाले मिल जाएंगे, जैसे कि ये वाला भी ठीक ही है, बट ये ज़्यादा बढ़िया है ना, तो इसी को रखते हैं। इसका साइज़ थोड़ा इस तरीके से छोटा कर देता हूँ और नीचे में रख लेते हैं। देन स्टाइल के ऊपर आप जाओगे तो यहाँ पे आपको कुछ देखने को मिलेगा टूल्स। टेक्स्ट का आप कलर यहाँ से चेंज कर सकते हो, जैसे कि कोई भी कलर मैं सेलेक्ट करूँ वो कलर वहाँ पे ऐड हो जा रही। स्टॉक के ऊपर मैं जाऊँगा तो एक स्टॉक ऐड हो जा रही। कैनवास के ऊपर हम जाएंगे तो एक बैकग्राउंड ऐड हो जाएगा। शैडो के ऊपर जाएंगे तो एक शैडो ऐड हो जाएगी। स्पेसिंग में जाएंगे तो यहाँ से स्पेसिंग कर सकते हैं, बट ये नहीं करना हमें, ठीक है। इसे सिंपली से हम बैक कर लेते हैं। बैक कैसे करूँ, नहीं होगा, नॉर्मल कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये देखो ये जो है ना, इसमें आप खुद से मीन्स टेक्स्ट को कलर ये सब दे सकते हो, बट मैं आपको क्या बोलता हूँ ना कि आप इफेक्ट के ऊपर आओ, ठीक है, एंड यहाँ से कोई इफेक्ट को ही सेलेक्ट कर लो ना यार, कितने बढ़िया वाले इफेक्ट्स हैं, तो हम क्यों खुद से मीन्स माथे पेची करें, खुद से बनाएं। यहाँ पे बहुत सारे बढ़िया वाले इफेक्ट हमें मिल जाते हैं। सिर्फ स्टाइल में जो आपने यहाँ पे ये कैनवास को रखा है इसे नन कर दो, एंड ये सब जो स्टॉक ये सबको हमने रखा इसे हम हटा देते हैं, ठीक है। देख तो कितना बढ़िया लग रहा है यार ये सब फॉन्ट तो, ठीक है, मतलब इफेक्ट ये वाला ठीक है तो इसे रखते हैं, थोड़ा साइज को इतना रहने देते हैं। एंड उसके बाद एनिमेशन के ऊपर जाके जस्ट यहाँ पे काफ़ी सारे एनिमेशन मिलते हैं हमें, टाइप राइटिंग, रैंडम कमिंग, ये सब बहुत सारे यहाँ पे एनिमेशन है, ठीक है। कोई सा भी एक एनिमेशन आप सेलेक्ट कर लेना, ये लोड हो जाए, देन उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कोई एक सेलेक्ट करके। ये देख सकते हो ये वाला यूज़ करते तो कुछ ऐसा है, इसे यूज़ किया जा रहा है तो कुछ ऐसा है, इसे यूज़ करूँ तो ऐसा है। बहुत सारे टाइप के यहाँ पे इफेक्ट मिल जाते हैं, जो अच्छा लगे उसे सेलेक्ट कर लेना। ये वाला काफ़ी प्रोफेशनल लग रहा है, इसे सेलेक्ट कर लेंगे। देन यहीं पे आउट में भी जाएंगे और आउट में फेड को ही सेलेक्ट कर लेते हैं एंड उसके बाद डन करते। तो ये जो स्टार्टिंग में हम बोल रहे थे वो यहाँ पे ऐड हो गई। अब उसका नेक्स्ट वाला ऐड करना है तो उसे ऐड करना बहुत सिंपल होगा, इसी के ऊपर क्लिक करना एंड इसे यहाँ से कॉपी कर देना, ठीक है। कॉपी करोगे, अब इसे को आप आगे लेके आ जाओ, ठीक है। यहाँ तक इसे हम पकड़ के ले जाते हैं और ये स्टार्टिंग वाला जो है ना वो हमारा इतना ही दूर तक है, तो इसे इसके ऊपर टैप करके इसे स्क्रॉल करके इतना ही दूर तक फिक्स कर लेंगे। अब ये यहाँ पे आ गई ना, इसके ऊपर क्लिक करना एंड उसके बाद स्टाइल के ऊपर क्लिक करके जस्ट आप यहाँ पे टैप करके इसे चेंज कर सकते हो। तो ये वीडियो एआई की हेल्प से बनाई गई है, ये मैं यहाँ बोल रहा हूँ तो वो लिख देते हैं।
टैप कर दिया एंड डन कर देंगे। Then उसके बाद आप देख पाओगे कि बिना कुछ <clears throat> किए हमारा सेम इफेक्ट बन जा रहा है। सेम इफेक्ट हमारा आ गया, वो भी बिना कुछ मेहनत के, ठीक है। तो इसी तरीके से आप करना, इसके ऊपर क्लिक करना, कॉपी करना एंड इसे आगे लेके आ जाना, इतना जितना दूर तक ये रहेगा उतना रखना और इसे उसके आगे रख लेना एंड टैप करके फिर स्टाइल के ऊपर जाके जस्ट यहाँ पे आपको जो नेक्स्ट चीज़ होगा उसे आप यहाँ लिखना, बट पहले ये वाला हम हटा देते हैं एंड उसके बाद बनाई गई है। तो अगर आप भी चाहते हो उस टाइप का बनाना तो अगर आप तो इस तरीके से जो भी होगा उसे लिख के जस्ट यहाँ पे डन कर देंगे एंड उसके बाद आप देख पाओगे ये नेक्स्ट वाला भी हमारे यहाँ ऐड हो गया। तो इस तरीके से सब टाइटल ऐड किया जा सकता है। Now final step, जब हमारी वीडियो बन जाती तो इसे हमें करना होता है एक्सपोर्ट, ठीक है। तो एक्सपोर्ट करने के लिए मैं आपको एक यहाँ पे सेटिंग बताता हूँ, उस सेटिंग को अगर आप फॉलो करके एक्सपोर्ट करोगे तो आपकी वीडियो अच्छी क्वालिटी में एक्सपोर्ट होगी और देखने में भी बढ़िया लगेगा, साइज भी कम गेन करेगा आपके डिवाइस के, ठीक है। तो चलो फिर देखते हैं कौन सा सेटिंग है वो। तो उसे करने के लिए सबसे पहले इसके ऊपर आपको क्लिक करना एंड इसे थाउजेंड एटी ही रखना और इसे सिक्सटी एफ पी एस कर देना। फोर के करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फोर के करोगे तो क्वालिटी थोड़ी सी बढ़ेगी, लेकिन साइज जो होगा ना वीडियो का बहुत बढ़ जाएगा, इसलिए थाउजेंड एटी ही रहने देना, बस सिक्सटी एफ पी एस को कर देना। इससे होगा कि वीडियो का जो भी डिटेलिंग होगा ना वो अच्छा हो जाएगा एंड उसके बाद एक्सपोर्ट आप करोगे तो अच्छा से आपकी वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगी। नाउ बहुत ही कमाल का चीज़ है टेम्पलेट्स। एक क्लिक में आप अपनी वीडियोस को एडिट कर सकते हो। हम इतना देर से मेहनत कर रहे हैं एंड अपनी वीडियो को बना रहे हैं, बट ये जो टेम्पलेट्स हैं ना वो एक क्लिक में हमारी वीडियोस को एडिट कर सकती है। कैसे यूज़ करेंगे? टेम्पलेट के ऊपर जाना एंड यहाँ पे बहुत टाइप का आपको वीडियोज़ देखने को मिलेगा, टेम्पलेट देखने को मिलेगा, उन्हें यूज करके आप एक क्लिक में वीडियोज़ को एडिट कर सकते हो, ठीक है। आप देख सकते हो काफ़ी सारे यहाँ पे टेम्पलेट्स ऐड हो गए। इन्हें यूज़ करना बहुत ही सिंपल होता है। फॉर एग्जांपल मान लो आपको ये वाला टेम्पलेट पसंद आ गया तो इसके ऊपर क्लिक करना एंड क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले तो दिखाएगा कि आपकी वीडियो कैसे एडिट होने वाली है, कुछ इस तरीके का एडिट होगा आपकी वीडियो, ठीक है। तो यूज टेम्पलेट के ऊपर अब आपको क्लिक कर देना, then अपनी वीडियो को आपको सेलेक्ट कर लेना। फॉर एग्जांपल इस वाली वीडियो को हम सेलेक्ट कर दें एंड प्रीव्यू के ऊपर क्लिक करते हैं, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं उसके बाद एंड उसके बाद आप देख पाओगे कि आपकी जो वीडियो है ना वो एक क्लिक में एडिट हो गई। भाई हमने तो टेम्पलेट को सेलेक्ट किया और उसके बाद यूज टेम्पलेट के ऊपर क्लिक किया, then अपनी वीडियो को सेलेक्ट की। अब उसके बाद प्रीव्यू के ऊपर क्लिक करके थोड़ा सा हम वेट कर रहे हैं एंड उसके बाद आप देख पाओगे वीडियो जो है वो हमारी एडिट हो जाएगी। हम इतना देर से मेहनत कर रहे थे, capcut एप्लीकेशन को सीख रहे थे और उसके बाद हम वीडियो को एडिट कर रहे थे, लेकिन ये टेम्पलेट तो यार काफ़ी कमाल का चीज़ है, मतलब ये क्लिक करो एंड बन जाएगी। तो देखते हैं यार कैसा बनता है, थोड़ा सा प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाए।
आप यहाँ देख सकते हो हमारी वीडियो बन गई। स्टार्टिंग में स्लो भी हो रहा है एंड वो जो हेलो ब्लर इफेक्ट मैंने अप्लाई करके दिखाया तो वो भी ऐड हो गया एंड यहाँ पे वो जो विब्रेंस वाला इफेक्ट मैंने दिखाया तो वो भी है और कलर ग्रेडिंग भी की गई है। तो आप देख सकते हो वीडियो हमारी एक क्लिक में बन गई एंड ये सारा एडिटिंग मैंने आपको दिखाया हुआ है, ठीक है। इफेक्ट वाले सेक्शन में जो मैंने आपको वाइब्रेशन दिखाया था वही वाला इफेक्ट यहाँ पे ऐड किया गया है। बस स्टार्टिंग में थोड़ा स्लो मोशन है, उसके बाद ये कलर ग्रेडिंग करके थोड़ा यहाँ पे सेचुरेशन बढ़ाया गया है और यहाँ पे वही वाइब्रेशन ऐड करके सेचुरेशन कम ज़्यादा ऐसा किया गया, ठीक है। ये एडिटिंग कैसे की गई है वो तो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखा दिया, अब एक क्लिक में कैसे एडिट किया जाता है वो भी आपने देख लिया, ठीक है। अब उसके बाद एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करना एंड उसके बाद एक्सपोर्ट विदाउट watermark के ऊपर क्लिक कर देना, वीडियो बन जाएगी। तो देखो भाई मैं बहुत सारे चीज़ों के बारे में आपको capcut एप्लीकेशन के बारे में बता दिया हूँ। तो यार वीडियो को लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना, कमेंट करना तो बनता है यार। अब मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में।